सो हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आप सब कैसे हैं? I hope अच्छे से होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे, साथ में chart Reading जरूर कर रहे होंगे। हमारे चैनल में आप सबका दिल से स्वागत है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे निफ्टी बैंक के बारे में एंड निफ्टी के बारे में कि आपको मंडे के दिन किस तरह से कामकाज करना चाहिए, आपके क्या यहाँ पर लेवल्स हो सकते हैं, आपका चार्ट क्या यहाँ पर बोल रहा है और चार्ट के मुताबिक हम यहाँ पर सारे के सारे लेवल्स ड्रा करने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आप सबसे पहले क्षमा चाहता हूँ कि मैं कल आप लोगों के लिए वीडियो नहीं बना पाया, उसके लिए मैं दिल से क्षमा चाहता हूँ। और अभी मैं सबके मैसेज का रिप्लाई करूँगा, प्लीज़ परेशान मत होइए। जो भी जैसा भी मेरे से पॉसिबल हो सकेगा, भी आज भी छुट्टी है, कल भी छुट्टी है, तो जिस तरह से भी हो सकेगा मैं आप लोगों को रिप्लाई ज़रूर देने की कोशिश करूँगा। ठीक है, तो फाइनल चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, साथ में कमेंट जरूर करें। ओके, देखिए आपका ये बैंक निफ्टी का चार्ट है। बैंक निफ्टी में आपको देखिए ट्रेड किस तरह से करना है। यहाँ पर अगर आप कैंडल देखते हैं, जो कल वाली कैंडल है, ठीक है, कल वाली अगर आप कैंडल देखते हैं तो इस डेली टाइम फ्रेम का कैंडल है आपका डेली डेली का। तो मार्केट ने क्या किया बिहेव, तो बिहेव इसने जो ये किया है, तो आपका जो ओपनिंग दिया था वो इस जगह ओपनिंग दिया था आपका, समझ गए, इस जगह ओपनिंग दिया था, क्लियर है, ये जगह आपकी ओपनिंग हो गई। फिर मार्केट क्या करती है, ओपनिंग होने के बाद, ओपनिंग होने के बाद आपका टॉप यहाँ तक बनाया, जो ये इसका आपको बिक दिख रहा है ना, आपको बिक दिख रहा होगा, ये बिक, इसको हम जो पतले सी इस तरह की जो होता है ना, इसको हम बिक बोलते हैं, बिक, ठीक है। बिक मतलब आप यूँ कह सकते हैं, पूंछ बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं। तो आपकी जो मार्केट जो ऊपर तक गई ना, वो यहाँ तक आई आपकी, जिसका जो बिक है ना, बिक, बिक के ऊपर तक वहाँ तक आई। ओपन कहाँ हुई आपका, इस बॉडी के यहाँ पर ओपन हुई। फिर मार्केट आपकी कहाँ तक गई, ऊपर यहाँ तक गई, ठीक है, ध्यान रखिएगा, यहाँ तक गई। फिर वहाँ से मार्केट इस जगह से आपकी मार्केट कंटिन्यू आपकी गिरावट की, कंटिन्यू गिरावट करती गई और यहाँ तक मार्केट आपकी आती है इसके लो तक। मेरी बात आप समझ गए, यहाँ तक मार्केट आपकी लो आई, क्लियर है, मतलब यहाँ से आपकी मार्केट यहाँ आई, यहाँ पर लो आई मार्केट आपकी। फिर इस लो से वापस आपकी क्या आई, बाइंग आई है, क्या आई आपकी, बाइंग आई, मतलब यहाँ से दोबारा बायर एक्टिव हुए। अब चाहे देखिए बायर आपके रिलायंस में एक्टिव हुए हों, चाहे आपके H D F C bank में एक्टिव हुए हैं, चाहे आपके आई सी आई सी आई बैंक में एक्टिव हुए हैं, जहाँ जहाँ भी एक्टिव हुए, बट मार्केट में आपके बायर एक्टिव हुए। इस वजह से फिर क्या हुआ, यहाँ से वापस आपकी बैंक निफ्टी ऊपर गई और ये जो आपका लास्ट एंडिंग पॉइंट है यहाँ पर आपकी क्लोजिंग हो गई। ये कैंडल में किसी को कोई शक हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करना। ये जो कैंडल का स्ट्रक्चर बना वो कैंडल का स्ट्रक्चर इस तरह से बनता है। मेरी बात आप समझ गए, मतलब रेड कैंडल की मैं पर्सनली बात कर रहा हूं, जो आपकी रेड कैंडल बनती है, ओपनिंग यहाँ, क्लोज आपकी लो यहाँ तक मारा इसने, नीचे आई, इसके बाद आपकी जो क्लोजिंग हुई यहाँ तक गई। ये आपका समझ में आपको, I hope समझ में आपको आया होगा। ग्रीन कैंडल का मैंने एक वीडियो में प्रीवियस बता दिया था आपको, ग्रीन कैंडल किस तरह से स्ट्रक्चर बनता है। तो जब इस तरह से बना तो आपको सिंपल एक समझिए कि मतलब ये अगर आपका लो बनाया था, लो बनाने के बाद इसका मतलब इसमें बाइंग आई है, थोड़ा सा आई है ना भाई, बाइंग नहीं आती मान लीजिए कैंडल, तो यहाँ कहीं क्लोजिंग हो जाती नीचे। अगर कभी भी देखिए आप लोग बीटीएसटी बहुत से लोग करते हैं, तो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जब बीटीएसटी आप लोग करते हैं ना तो इस तरह के ध्यान रखिए कि जो कैंडल की क्लोजिंग है वो क्या बोल रही है। आप जब भी बीटीएसटी करें ना, वो डेली टाइम फ्रेम वाला कैंडल आप ओपन करिएगा। जब आप डेली टाइम फ्रेम का कैंडल ओपन करेंगे तो वहां पर आपको पता चल जाएगा कि बॉडी आपको कहाँ बनी है। अगर ग्रीन कैंडल का होगा तो आपको यहाँ पर पूरा ऊपर टॉप में आपकी क्लोजिंग दिखाई देगी, रेड कैंडल आपको बनेगा तो यहाँ पर क्लोजिंग दिखाई देगी।
अगर डोजी बनता है तो यहाँ पर आपकी क्लोजिंग दिखाई देगी। इसका मतलब अगर नीचे कैंडल क्लोज हो रही, इसका मतलब ये हुआ कि मार्केट आपका डेली टाइम फ्रेम में आपका बेरिश है, तो आप चाहें तो यहाँ पर एक बार बीटीएसटी में आपका पुट का ट्रेड ले सकते हैं। अगर बुलिश है तो आप बीटीएसटी में कॉल का ट्रेड ले सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैंने आपको क्या बताया था, इस जगह इस कैंडल में भी मैंने बताया था मार्केट में यहाँ पर दिशा कोई क्लियर नहीं है कि मार्केट कहाँ जा सकती है, वो ऊपर भी जा सकती है नीचे भी जा सकती है। तो देखिए यहाँ पर सिंपल हुआ आपकी मार्केट ऊपर चली गई। अब इस कैंडल में ये जो आपकी रेड कैंडल बनी है इसमें ये क्या दिखा रहा है कि भाई मार्केट में क्या हुआ, मार्केट ने गिरावट तो करने की कोशिश किया लेकिन यहाँ पर वापस आपकी बाइंग आई तो मार्केट आपकी यहाँ तक जाके क्लोजिंग हुई। अब क्लोजिंग कहाँ पर हुई ये डिपेंड करता है, वो आपको बहुत जरूरी है समझना। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, डेली टाइम फ्रेम से हम हटके आपके पाँच मिनट में चले जाते हैं, ठीक है। पाँच मिनट की कैंडल में जाते हैं तो यहाँ पर आपको क्या नजर आ रहा होगा, देखिए मार्केट ने जो ओपनिंग दिया, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मार्केट ने जो आपकी ओपनिंग दिया यहाँ दिया, फिर वापस गई थोड़ा सा मार्केट, फिर आपकी पूरा दिन जो भी घूमी मार्केट नीचे भी गई, यहाँ तक आई लो बनाई, फिर नीचे जा करके यहाँ पर आपकी क्लोजिंग दिया दिया ना, मतलब ऊपर आपकी क्लोजिंग दी। अब अगर आप इस स्ट्रक्चर को इस तरह से कुछ देखते हैं तो आपको यहाँ पर नजर आ रहा होगा कि मार्केट लगभग लगभग आपका पूरे दिन पूरे दिन आपका लगभग साइडवेज रही है ना, पूरा दिन आपका लगभग साइडवेज रही। मतलब अभी भी कोई क्लियर नहीं हो रहा है कि मार्केट को हम ले किस तरह से जाएं। भले आपका गैप अप ओपनिंग दे दिया मार्केट ने, लेकिन अभी भी क्लियर नहीं हो रहा है कि मार्केट हम कहां पर ले जाएं। या तो यहां पर अपने राइटर आपके पोजीशन बड़ी बड़ी बना करके बैठ रहे हैं, या तो यहाँ पर दिशा निर्देश क्लियर नहीं हो रहा कि मार्केट हम ले तो ले कहाँ जाएँ, ठीक है। तो अगर दिशा निर्देश क्लियर नहीं हो रहा है तो हमको भी उसी हिसाब से ट्रेड करना चाहिए। देखिए हमको यहाँ पर ज़बरदस्ती मार्केट से करना नहीं है। तो चलिए सबसे पहले आप एक काम करिए, यहाँ पर आप ट्रेंड लाइन बनाइएगा, तो ट्रेंड लाइन आप यहाँ पर बनाइए, ट्रेंड लाइन जाइएगा इस जगह से आप यहाँ पर ट्रेंड लाइन खींचिए। जैसे कि मेरी पहली वाली भी ट्रेंड लाइन थी, अब इसको मैं वापस यहाँ पर थोड़ा सा इस तरह से खींचना चाह रहा हूँ जिससे आपको नजर आए। तो ये आपका ये ट्रेंड लाइन हो गया यहाँ तक पहला, ठीक है। ऊपर की तरफ आपका ये क्या बनेगा, रेजिस्टेंस का काम करेगा। और नीचे अगर आप सपोर्ट देखते हैं तो एक काम करते हैं, हॉरिजॉन्टल लाइन उठाएंगे और ये सपोर्ट भी हम बना दें। देखिए ऊपर का हम रेजिस्टेंस भी बना देंगे इस तरह से और सपोर्ट बनाएंगे, सपोर्ट भी हम हॉरिजॉन्टल लाइन से आपका ये वाला सपोर्ट बना देंगे। ये आपका सपोर्ट है, ठीक है, ओके, ये आपका सपोर्ट है। अब बहुत से लोग बोलेंगे, बोला सर मार्केट तो यहाँ तक भी आई थी तो ये सपोर्ट नहीं हो सकता। बिल्कुल हो सकता है। देखिए वो आपका सेकंड सपोर्ट होगा। सेकंड सपोर्ट का मतलब ये आपका यहाँ पर आपका सेकंड सपोर्ट हो गया। अब आप खुद देख लीजिए ना भाई, मार्केट में प्रीवियस देखिए क्या हुआ था, यहाँ से देखिए ये आपका यहाँ पर प्रीवियस रेजिस्टेंस बना था ना, इस रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस ये बना था ना, ये वाला रेजिस्टेंस देखिए, फिर यहाँ रेजिस्टेंस लिया, रेजिस्टेंस लिया, रेजिस्टेंस लिया, फिर ये रेजिस्टेंस, तो ये ऑब्वियस बात है कि भाई ये वाला आपका सपोर्ट है, इसमें कोई शक नहीं है ना सपोर्ट। चलो तो जब ये आपका यहाँ पर क्लियर हो चुका कि नीचे की तरफ आपका सपोर्ट है, ऊपर की तरफ आपको रेजिस्टेंस है, तो यहाँ पर हमको क्या करना पड़ता है, सबसे पहले रेंज बनाना पड़ता है कि भाई हम रेंज किस तरह से बनाएं और किस तरह से हम यहाँ पर अपने चार्ट के पैटर्न को समझें और क्या हम यहाँ पर दिमाग लगाएं कि मार्केट किस तरह से कामकाज करेगी। तो देखिए आपका जैसे कि रेंज बनता है तो रेंज आपका जो यहाँ से तो आपकी मार्केट ऊपर चली गई, तो रेंज आपका ये वाला बन रहा है, समझिएगा ये यहाँ से लेकर के ये आपका रेंज बन रहा है, ठीक है। अब रेंज के लिए मैं यहाँ पर जाता हूँ और इस जगह से रेक्टेंगल उठाता हूँ और रेंज आपका ये बना देता हूँ। ये मैं एक रेंज बना रहा हूँ, ठीक है, समझिएगा, आपकी ये रेंज बन गई। अब इस रेंज में आपका क्या होता है, नो ट्रेड जोन होता है। आप जानते हैं कि मैं रेंज में कोई ट्रेड आपको ना ही आ, करने के लिए बोलता हूँ, ना मैं पर्सनली करता हूँ, मैं आपको बता दूँ। तो ये रेंज में आपको थोड़ा सा अवॉइड करना है। इस रेंज से जैसे आपकी मार्केट मान लीजिए रेंज में ओपन होकर के इसका ब्रेकआउट करती है, आपका 51,400 के ऊपर आपके निकलती है, तो आप देख सकते हैं आपका कॉल जो है तो यहाँ तक का आपका वापस जैसे कि fifty one forty one sorry fifty one thousand आपका फोर हंड्रेड सेवन जीरो तक का टारगेट, जो कि आपने देखा भी होगा कि मैं कई दिन से आपको बोल रहा था कि मेरा जो टारगेट होगा fifty one thousand three hundred five zero का मेरा लेवल है, उसके बाद आपका fifty one thousand four hundred seven zero का लेवल है। ये सारी चीज़ हमने आपको बताया हुआ है। तो यहाँ वापस आपका इसके ऊपर निकलेगी ना तो आपका टारगेट यहाँ तक के आपको मिलेंगे। आप चाहें तो बिल्कुल यहाँ से स्कैल्पिंग एक आप डेढ़ सौ पॉइंट की कर सकते हैं। प्लीज़ ध्यान रखिएगा, वापस मैं आपको बोल रहा हूँ, आपको डेढ़ सौ पॉइंट की स्कैल्पिंग यहाँ तक की डेढ़ सौ पॉइंट से ज़्यादा स्कैल्पिंग आपको नहीं करनी है। जैसे आपकी मार्केट यहाँ पर रुकती है, जब इसके ऊपर ब्रेकआउट करेगा ना आपका किसी भी कंडीशन में आपका fifty one thousand five hundred three zero के ऊपर आपका ब्रेकआउट करके निकलेगा, तब मुझे यहाँ पर वापस यहाँ पर काल की पोजीशन बाई करना चाहिए। फिर हमारा टारगेट जो है तो आपका fifty one thousand seven hundred five zero तक के हमारा यहाँ पर टारगेट पहले होंगे। मेरी बात आप समझ रहे हैं? कब? जब ये आपका ये वो एक तो ट्रेंड लाइन है और एक आपका ये रेजिस्टेंस लाइन, जब इसके ऊपर निकलेगा तब, ठीक है, ऊपर का हो गया। अब आते हैं यहाँ पर नीचे की बात करते हैं। जैसे आपका रेंज है, रेंज के बाद ये नीचे आपका ब्रेकडाउन करे तो जैसे कि आपकी जो पहले यहाँ पर लो बनाया था, जो इसने आज उस दिन आपका कल का लो बनाया था, आपका fifty one thousand two hundred मान लीजिए फाइव जीरो का आपका लो बनाया था इसने, और आपकी जो क्लोजिंग हुई है वो कहाँ हुई है आपकी fifty one thousand three hundred nineteen में। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक का भी आपका लगभग है, आप यूँ कह सकते हैं तो कितना एरिया आपका आ रहा है, पचास से सत्तर पॉइंट का, तो ये हो गया। इसका मतलब क्या है, देखिए कि अगर इसके नीचे जाएगी ना, इसके नीचे तो ये आएगी यहाँ तक जरूर आएगी। आप इतना अगर फास्ट स्कल्पर है बिल्कुल आप यहाँ पर पुट की ट्रेडिंग कर सकते हैं, बट मैं आपको ये एडवाइस करना चाहता हूँ कि भाई अगर इसकी यहाँ पर खुल करके नीचे आए तो थोड़ा सा आपको वेट करना चाहिए, इस एरिया तक आपको वेट करना है। यहाँ पर हो सकता है वापस आपकी बाइंग आए, मेरी बात आप समझिएगा, वापस बोलना चाहता हूँ तो यहाँ पर इस एरिया में मतलब fifty one thousand two hundred five zero में आपकी वापस बाइंग आ सकती है। बाइंग क्यों आ सकती है? क्योंकि यहाँ पर देखिए ये जो आपकी कैंडल ने गिरावट किया है ना, ये सिर्फ लिक्विडिटी ग्रैब करने के लिए किया था, बाकी कुछ नहीं था। इसका कोई मेन उद्देश्य नहीं था कि नहीं नहीं गिरावट करेगी मार्केट, ठीक है। ये सिर्फ इसलिए यहाँ पर इसने गिरावट किया, एक कैंडल लिक्विडिटी ग्रैब किया इसने। तो मे भी कि यहाँ पर जब ये लिक्विडिटी ग्रैब किया तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर आपके किसके एसएल पड़े होंगे, सेलर के एसएल आपके यहाँ पर पड़े होंगे, या आपके कॉल बायर के यहाँ पर एसएल पड़े होंगे। तो कल क्या हो सकता है कि मार्केट हो सकता है यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपकी आए, इसके बाद यहाँ वापस आपकी बाइंग आए, बाइंग आने के बाद आपका मार्केट ऊपर चला जाए। तो ये जो आपका एरिया ना, ये वाला, ये आपका थोड़ा सा एक डिसीजन पॉइंट वाला एरिया है, ध्यान रखिएगा। इस एरिया में भी आपको ट्रेड नहीं करना है। मतलब कहने का कि अगर मार्केट तो इस रेंज में खुले, इस रेंज में खुले और यहाँ तक आए तो नो ट्रेड आप कर देना। साथ में इस रेंज में यहाँ पर नीचे भी खुले, मान लीजिए कि इधर नीचे खुले, यहाँ तक आपको नो ट्रेड करना है। हाँ, इसके नीचे अगर मार्केट निकलते फिर आप यहाँ पर ट्रेड बिल्कुल ले सकते हैं। फिर आपको टारगेट ये आपको तुरंत के तुरंत आपका ये सौ पॉइंट तो आपको तुरंत देगा, मतलब fifty one thousand one hundred twenty eight का आपको टारगेट तो तुरंत देगा। नेक्स्ट आपको यहाँ पर कितना बन रहा है, फिफ्टी थाउजेंड नाइन हंड्रेड आपका फाइव जीरो का टारगेट आपको तुरंत बन रहा है नीचे का। आप देख लीजिए, चेक करिए, यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ, चेक करिए।
पूरे के पूरे के टारगेट आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। देखिए 51,000 जो आपको टारगेट दिया ना, यहाँ पर जो आपके स्टॉप लॉस क्रिएट है ना बड़े भाई, यहाँ तक के टारगेट आपको मिलेंगे। कब? जब इसको ब्रेकडाउन करेगा तब यहाँ तक के टारगेट आपको बिल्कुल मिलेंगे। ध्यान में रखिएगा ये आपके एसएल क्रिएट है। ओके, तो ये तो नीचे के होंगे। अब ऊपर का टारगेट मैंने आपको बता ही दिया है कि कहाँ तक के होंगे। आपका 51,750 तक के आपके ऊपर के टारगेट होंगे जब इसको आपका ब्रेकआउट करके यहाँ तक जाएगा। रेंज में जैसे कि मैं आपको बार बार फिर समझा रहा हूँ, प्लीज़ अवॉइड कर दीजिए थोड़ा सा, आप इस ट्रेड को ना अवॉइड कर दीजिएगा, रेंज में नुकसान हो जाएगा। मैं बता रहा हूँ कंटिन्यू मार्केट यही दशा कर रही है आपका पिछले सेवन डेज से, और इस सात दिन में मैं ये नहीं समझ पा रहा हूँ कि न्यू ट्रेडर बेचारे जो आए होंगे इस मार्केट में न्यू न्यू, तो, तो यही सोच रहे होंगे यार मेरे को यार तो हर दिन नुकसान हो रहा है, मेरे को हर दिन नुकसान हो रहा है, तो मार्केट में इससे अच्छा तो ट्रेड करना ही नहीं चाहिए। उनको मन में ये आ रहा होगा, बट उनको ये नहीं लगता कि नहीं नहीं मार्केट कई बार ऐसा करती है कि आपकी दस दस दिन तक भी आपकी रेंज में चलती रहेगी मार्केट। तो वो जो दस दिन का पीरियड होता है ना, उसमें आपको सिर्फ ये ध्यान देना है कि भाई मेरा कम से कम नुकसान हो सके और ये रेंज वाली मार्केट में आपको ट्रेड नहीं करना है। ठीक है, जैसे कल सेंसेक्स में था, मैंने आपको ओवरऑल मैंने मना किया, पूरी मार्केट में मैंने मना किया, फिर लास्ट में हमने एक, एक हीरो जीरो ट्रेड भी किया था, वो उसका भी हमको वहाँ टारगेट नहीं मिला, हालांकि हमको नुकसान ही हुआ। तो ठीक है, हज़ार बारह सौ का नुकसान हुआ, हमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, बट उसको बाद में हमने क्रूड में कवर किया, ठीक है, क्रूड में हमने कवर किया था, हमारे बाद में हमारे ग्रुप वालों को क्रूड में नुकसान भी हुआ है। तो इस तरह से देखिए प्लस माइनस चलता रहा, तो उसमें आपको ज़्यादा सोच, अगर आप सोचेंगे ना तो कुछ नहीं मिलेगा, मैं आपको सच बताऊं। बट वो जो मोमेंट है ना, वो अगर आपने कैप्चर नहीं किया, बाद में आप ट्रेड करेंगे वो गड़बड़ हो जाता है और वहीं पर सबसे ज़्यादा नुकसान होता है। मेरी बात आप समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। देखो भाई, मार्केट यहाँ से निकल रही, अब यहाँ से ब्रेकडाउन कर रही है, ये मोमेंट आपने मान लो कैप्चर नहीं कर पाया, ठीक है, मार्केट यहाँ तक आ गई। अब इस जगह अब आप जब आपको दिखा कि भाई मार्केट तो आपकी कहाँ तक आ गई, मार्केट आपकी इस जगह तक आ गई, अब यहाँ पर आप क्या कर रहे हो, कोई पुट बाई कर रहे हो। क्लियर हो रहा है मैं जो बोलना चाह रहा हूँ। अब अगर आप इस जगह पुट बाई करोगे तो मार्केट का मूवमेंट है ना, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो मूवमेंट था असली, वो तो आपने गवा दिया। अब आप जैसे यहाँ पर पुट बाई करते हो ना, मार्केट क्या करती है, वापस रिट्रेसमेंट लेती है। मेरी बात हमेशा ध्यान रखना, मार्केट क्या करती है, रिट्रेसमेंट लेती है। हालांकि मार्केट गिरेगी भाई, मार्केट ने जब यहाँ से गिरावट किया है ना, अगर मार्केट ने यहाँ से गिरावट किया है तो इसलिए गिरावट किया है कि मार्केट में दम नहीं है। लेकिन मार्केट होता क्या है कि रिट्रेसमेंट करती है। रिट्रेसमेंट का मतलब ये है कि भाई जो यहाँ पर, यहाँ पर सेलर ने अपने पार्टिसिपेट को ठीक ढंग से नहीं कर पाया था, वो क्या करेंगे, इस जगह वापस यहाँ पर सेलर एक्टिव होते हैं, तो मार्केट यहाँ से लेकर के यहाँ तक वापस जाएगी और यहाँ पर आपका वापस फिर गिरेगी। तो एक रिटेल ट्रेडर क्या करता है कि यहाँ पर उसको मौका नहीं मिला, यहाँ पर उसको मौका नहीं मिला, फिर वो क्या करता है, यहाँ पर जाकर के वो यहाँ पर क्या करता है, पुट ढूंढने लगेगा। मार्केट थोड़ा ऊपर जाएगी, यहाँ पर वो काल ढूंढने लगता है, उसको ऐसा लगता है कि नहीं नहीं मार्केट तो गिरावट कर चुकी है, अब ऊपर जाएगी। वो यहाँ पर क्या करता है, काल बाई कर रहा है। काल बाई करने के बाद चूंकि मार्केट तो रिट्रेसमेंट के लिए ऊपर गई थी, फिर मार्केट गिरती है। तो प्लीज़ ऐसी जगह में ना फंसे। अगर आपको कोई ट्रेड मिलता है ना, आप इस जगह ट्रेड करें, ये आपका बेस्ट एरिया होता है। यहाँ पर अपने स्टॉप लॉस को फिर फिक्स रखें। आप इस जगह ट्रेड करेंगे तो आपको नुकसान बहुत कम होगा। बट आप बीच में ट्रेड करेंगे ना, आप यकीन करिए आपका दस ट्रेड में आपका सात बार आपका नुकसान होगा, और जो आपका नुकसान होगा वो बड़े-बड़े होंगे। आपको जो तीन बार प्रॉफिट होगा ना, वो बहुत छोटे प्रॉफिट में आप लेकर के भाग जाएंगे।
तो आपको ट्रेड यहाँ पर पकड़ना है। यहाँ पर क्या होता है, आपका नुकसान छोटा होता है, बट आपकी जो प्रॉफिट की प्रोबेबिलिटी है ना वो सत्तर परसेंट आपकी बड़ी होगी, ये आप यकीन करिए। तो प्लीज़ इस तरह का ध्यान रखें। तो मैं ये बोला था इसके ब्रेकडाउन में अगर नीचे जाएगा तो हम यहाँ पर पुट बाई करेंगे। फिर हमारा जो टारगेट आपको मैंने बता दिया है कि आपका पहला fifty one thousand one hundred twenty eight का, then आपका इसके नीचे का टारगेट यहाँ पर होगा। क्लियर हो रहा है ना? बाकी रेंज में देखिए प्लीज़ दोबारा मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, भाई मानो चाहे जैसा भी आप समझते हो मुझे, बट प्लीज़ इस रेंज में आप ट्रेड मत करिए। अगर आप किसी भी मार्केट में इस रेंज में ऐसे ट्रेड करेंगे ना, आप बहुत बड़ा नुकसान कर जाएंगे। आप यकीन करिए बहुत बड़ा आप नुकसान कर जाएंगे। आप सोचेंगे कि मैं क्या करूं, मेरे पास कैपिटल खत्म हो गया। कई अड़चनें आती हैं एक ट्रेडर के साथ। आप यूँ कह सकते हैं बेचारे कि मैं तो ये समझता हूँ कि सहन शक्ति कितनी ज़्यादा उसके पास होती है कि वो डेली यहाँ पर कैपिटल अपना लाता है, फिर पैसा गंवाता है, किस कैसा उसके दिल के साथ गुजरता है वो देखो वही इंसान जानता है जिसके साथ ये सारी चीज़ें होती हैं, समझ रहे। तो मेरा मतलब ये कि अगर आप ये ट्रेड अवॉइड कर देंगे ना तो ज़्यादा आप सुकून से बैठ सकेंगे। ठीक है, ब्रेकआउट करेगा तो करेंगे ट्रेड, ब्रेकडाउन करेगा तो ट्रेड करेंगे, रेंज में ट्रेड नहीं करेंगे। ठीक है, अपने कैपिटल को आप थोड़ा सा संभालिए, बस मेन ये है। आपने बहुत से लोगों ने मैसेज मुझे किया था, बोला सर आ, मैंने यहाँ पर तीन से चार दिन में अपनी पूरी कैपिटल यहाँ पर गंवा दिया, अब मुझे मार्केट में मूवमेंट मिला, मार्केट में मूवमेंट मिला, बट मैं यहाँ पर पार्टिसिपेट नहीं कर पाया। आप नहीं कर पाएंगे, यकीन करिए। अगर आपने इस तरह से काम किया, आपने बहुत बड़ा बड़ा नुकसान कर लिया, तो जब कैपिटल रहेगा ही नहीं तो आप पार्टिसिपेट कहाँ से कर पाएंगे। और आप भी यकीन करिए, ये जो मार्केट आपकी रेंज में चल रही ना आपकी पाँच सात दिन, ये ज़्यादा दिन नहीं चलने वाली है। ठीक है, ये वापस आपकी बड़ा मूवमेंट करने वाली, चाहे आपके नीचे की तरफ बड़ा मूवमेंट करे, चाहे आपका ऊपर की तरफ बड़ा मूवमेंट करे, करेगी जरूर। बट वो जब करेगी, जब आपके पास कैपिटल रहेगा तब आप ट्रेड लेंगे, नहीं तो नहीं ले पाएंगे, आप चूक जाएंगे। बाद में आप बोलेंगे, बोला क्या मेरे साथ ही ऐसा होता है, क्या मेरी किस्मत ऐसी होती है। किस्मत ऐसी नहीं है, ये हमको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है कि यार मैं नुकसान करूँ तो छोटा लूँ। ठीक है, चलो, तो ये आपका क्या हो गया, फाइनली आपका बैंक निफ्टी का हो गया। देखो बाकी कुछ नहीं, यहाँ पर आपका जो नीचे का टारगेट है ध्यान रखिएगा, आपके नीचे के टारगेट बड़े बड़े लंबे लंबे आ रहे हैं, मैं आपको सच बता रहा हूँ। ये अगर आप ये एक्सटर्नल लाइन ड्रा करते हैं इस तरह से, देखिए आपके जो नीचे का टारगेट मैंने आपको वैसे बता भी दिया है, बट आपके जो नीचे का टारगेट यहाँ तक कि आने की कोशिश पूरी की पूरी है उम्मीद। जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपका फिफ्टी वन थाउजेंड यहाँ पर आपका ये भी है, फिफ्टी वन थाउजेंड आपका वन हंड्रेड ट्वेंटी एट का भी लेवल है। तो ये टारगेट आपके खुले पड़े हैं। यहाँ पर जब मार्केट आपकी आएगी ना इस जगह, आपके यहाँ पर कई जगह के एसएल क्रिएट हीट होंगे, ये एसएल, ये एसएल, ये एसएल, जितने भी एसएल है ना आपके नीचे पड़े हुए हैं, ध्यान रखिएगा। और मार्केट इन लोगों के स्टॉप लॉस लेने पक्का आएगी। क्लियर हुआ? तो यहाँ हमको ट्रेड प्लान करना है और हमको इस जगह से ट्रेड लेना है। चलिए ये हो गया आपका बैंक निफ्टी में। चलते हैं साथ साथ आपका निफ्टी में भी डिस्कशन करेंगे कि आपको किस तरह से ट्रेड करना है। ओके, तो देखिए आपके सामने निफ्टी के चार्ट है। निफ्टी में भी सेम वही कुछ है। जैसे देखिए बताऊं कि मेरा जो टारगेट था आपका ट्वेंटी फाइव थाउजेंड कितना दिया था मैंने, आप लोग कमेंट कर देना, twenty five thousand two hundred seven zero को मैंने टारगेट पहला दिया था। और उसके बाद सेकंड टारगेट twenty five thousand three hundred one twenty का मैंने शायद थ्री हंड्रेड ट्वेंटी का टारगेट मैंने शायद सेकंड दिया था आपको। अब मार्केट ने उसको रिस्पेक्ट तो किया मेरे टारगेट को, मतलब twenty five thousand two hundred seven zero का टारगेट तो इसने दिया, बट समस्या ये है कि जब मार्केट ने गैप अप अपने ओपनिंग इतना दे दिया तो फिर यहाँ पर फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है ट्रेड करना। उसके बाद दूसरा मैंने आपको क्या बताया था कि जब मार्केट आपकी यहाँ पर अगर गैप अप होती है वापस नीचे आएगी तो इसका सपोर्ट लेकर के अगर ऊपर जाएगी तो हम कॉल बाई करेंगे। बहुत से लोगों ने यहाँ पर एक अच्छा पैसा बनाया है, मैं ये भी बता रहा हूँ आपको, बहुत से लोगों ने एक पैसा बनाया है इस जगह। जो सेंसेक्स में भी यही कहानी सेम चली थी। अगर आपने देखा होगा कि मार्केट आपके ऊपर से जब गिरी थी, सपोर्ट लाइन जो मैंने ड्रा किया हुआ था उसी जगह से आपका सेंसेक्स भी रिटर्न हुआ था। भले बाद में वो क्या हो गया, पूरा का पूरा साइडवेज होकर के पूरा का पूरा प्रीमियम आपका खत्म कर दिया, बट जो शुरुआत में जो कंडीशन बने थे ना, टोटल के टोटल मीट किए थे और आपको वहां पर बेनिफिट भी हुआ था। ओके, चलो, तो ये तो आपका जैसे कि ये निफ्टी भी देख रहे हैं आपका पूरा का पूरा साइड भेज रहा है, जिस तरह से आपका सेंसेक्स पूरा का पूरा साइड भेज रहा है। अब यहाँ पर रेजिस्टेंस भी आपका सेम वही है। देखिए दोस्तों, यहाँ रेजिस्टेंस आप बनाएं तो रेजिस्टेंस आपका यही आ रहा है, बाकी कुछ रेजिस्टेंस नहीं है। ऊपर का रेजिस्टेंस जो आपका हाई है वो है, नीचे का अगर आप सपोर्ट ड्रा करना चाहते हैं आप सपोर्ट भी ड्रा कर लेना। ये आपका यहाँ पर पहला ये सपोर्ट यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। अब इसके बाद ट्रेंड लाइन ड्रा करिएगा, तो ट्रेंड लाइन के लिए इसको उठाइए और सीधे क्या करिएगा, एक्सटर्नल लाइन उठाइए, इस जगह से लेकर ये एक्सटर्नल लाइन उठा दीजिएगा। देखिए आपका क्या हो गया, अब यहाँ देखिए कई सपोर्ट आपके बन रहे हैं। सपोर्ट का मतलब जैसे ये आपका पहले रेजिस्टेंस था ना, ये रेजिस्टेंस था, ये सारा का सारा आपका रेजिस्टेंस था। अब मार्केट ने क्या किया, इस रेजिस्टेंस के ऊपर अभी तक रुकी हुई है, तो ये आपका जैसे कि सपोर्ट अब बन रहा है मार्केट में। तो जब तक इसको ब्रेकडाउन नहीं करेगा तब तक आपकी अब यहाँ पर निफ्टी नीचे नहीं आएगी। अगर इसका ब्रेकडाउन कर करके नीचे ये, ये रुका, मतलब आपका 25,200 के नीचे, 25,200 के नीचे अगर ये रुकता है तो फिर ये नीचे जितने भी स्टॉप लॉस क्रिएट है देखिए आपका निफ्टी के अंदर, इनको या फिर टारगेट करने नीचे आ सकता है। तो अगर इसके नीचे निकलता है तो देखिए पहला टारगेट तो आपका यहाँ पर 25,120 का होगा। नीचे का मैं पर्सनली आपको बताना चाहता हूँ 25,120 का आपका पहला टारगेट होगा। सेकंड टारगेट जैसे कि आप जो बोलते हैं ना नीचे का, जो पहले मेरा ऊपर का टारगेट हुआ करता था कितना, 25,070 का हुआ करता था ना, ये आप, आप सबको पता है। तो ये मेरा सेकंड टारगेट होगा। क्लियर है? मतलब नीचे के लिए मैं आपको पर्सनली बता रहा हूँ, प्लीज नोट करिएगा। अगर इसका ब्रेकडाउन करके मतलब 25,200 के नीचे आता है तो आपका पहला टारगेट 25,120 एंड सेकंड टारगेट आपका 25,070 का होगा नीचे के लिए, नीचे की तरफ, ठीक है, ओके। अब रही बात ऊपर का, ऊपर का पूछिए मेरे से, ऊपर का अगर इसका ब्रेकआउट करेगा तो वापस आपका ऊपर का टारगेट जैसे मैं आपको बता रखा हूँ 25,320 आपका पहला टारगेट है, twenty five thousand, sorry, twenty five thousand four hundred one zero का आपका दूसरा टारगेट है, 25,530 का आपका तीसरा टारगेट है। इस तरह से आपके टारगेट यहाँ पर निकल करके आ रहे हैं वापस ऊपर की तरफ। बट ये ट्रेड आपको तभी करना है ऊपर जब ये पूरा का पूरा रेजिस्टेंस आपका ब्रेकआउट करके ऊपर मार्केट आपकी रुकने की, सस्टेन करने की कोशिश करे, साथ में आपका रिलायंस भी साथ दे। ऐसी गलती मत कर देना कि रिलायंस आपका निगेटिव है, मार्केट आपके ऊपर जा रही है तो आप यहाँ पर बहुत सारा कॉल की क्वांटिटी में ऐड कर लें।
देखिए ट्रेड का एक तरीका आप अपनाइए कभी भी, अगर तो रिलायंस और निफ्टी आपका एक डायरेक्शन में जा रहे हैं, मेरी बात आप समझ रहे हैं भाई, रिलायंस भी आपका पॉजिटिव है, आपका निफ्टी भी आपका पॉजिटिव है, तब तो ठीक है आप यहाँ पर क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, कोई आफत नहीं है। बट अगर यहाँ पर आपका रिलायंस आपका निगेटिव जा रहा है, मतलब रिलायंस आपका गिर रहा होता है और निफ्टी आपकी ऊपर जा रही है, तो यहाँ पर आपको बहुत कम क्वांटिटी में ट्रेड करना है, मतलब एक, एक क्वांटिटी, उससे ज़्यादा आपको ट्रेड ही नहीं करना है। ओके, इसी तरह से आपका अगर रिलायंस आपका नीचे गिर रहा है, आपकी निफ्टी भी नीचे गिर रही है, तो ठीक है आप पुट में यहाँ पर क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। देखो लॉजिक अगर आप समझ के ट्रेड करेंगे ना, आप यकीन करो इसमें आप ज़्यादा पैसा बनाएंगे। अगर आप मार्केट के अपोजिट डायरेक्शन में चलेंगे, अगर आपको लगता है कि नहीं रिलायंस आपको ऊपर जा रहा है, आपकी निफ्टी गिर रही है, अब इसमें मैं क्या करूं कि निफ्टी में मैं यहाँ पर ज़्यादा क्वांटिटी ऐड कर लूँ, तो किसी भी टाइम आपका ये जो रिलायंस ऊपर जा रहा है किसी भी टाइम निफ्टी को आपको ऊपर टांग सकता है। क्लियर है? तो इसमें आपका नुकसान हो जाएगा। ओके, तो इस तरह से आपको देखना है। बाकी देखिए रेंज वापस आपको पता चल गया कि ये हमारा जो रेंज है ना, ये रेंज है। मैं यहाँ पर वापस बोल रहा हूँ कि ट्रेड को अवॉइड करूँगा। मैं मंडे को पर्सनली आपको बोलना चाहता हूँ कि जिस भी रेंज में मार्केट खुले ना, आपको बिल्कुल ट्रेड नहीं करना उस रेंज में। ट्रेड के अगर तो रेंज का ब्रेकआउट ऊपर की तरफ करेगा तो मैं कॉल बाई करूंगा, रेंज का ब्रेकआउट नीचे की तरफ करेगा तो मैं यहाँ पर पुट बाई करूंगा। बाकी लेवल मैंने आपको यहाँ पर पूरे के पूरे ड्रा कर दिए। नीचे के लेवल आपकी ये हैं, ऊपर के लेवल आपकी ये हैं। नीचे अगर ये मार्केट नीचे आती तो आपको ये डबल कंफर्मेशन होगा। पहला तो ये टेन लाइन के नीचे आ जाएगी मार्केट, दूसरा आपका 25,200 के नीचे आपकी आ जाएगी। तो ये आपका डबल कंफर्मेशन होगा। फिर यहाँ पर आपको पुट बाई करने के लिए टारगेट आपको जैसे मैंने बता दिया 25,120 एंड 25,070 का। ठीक है, अब यहाँ पर चलते हैं दूसरा चीज़ की मार्केट कहाँ तक आपके नीचे आ सकती है। तो देखिए नीचे आने का सिंपल रीजन है कि आप फिबोनाची रिट्रेसमेंट उठाइएगा इस जगह से, इसके टॉप यहाँ लो से लेकर के आप इसके टॉप में यहाँ पर आप इसको बना दीजिएगा। जब आप इसके टॉप में बनाएंगे तो आपकी जो मार्केट का गिरने का जो जगह आ रही है वो लेटेस्ट टाइम में आपकी वही आ रही है 25,100 तक का। ठीक है, ये मैंने आपको देखो दोनों लेवल आपको मैंने क्लियर बताया है। पहला आपको जैसे कि ये लेवल मैंने आपको बताया 25,120, ये लेवल आपका कौन सा है, वो आपका 0.50 का फिबोनाची का लेवल है। और 25,100 और 107 आपका ये लगभग आपका 0.61 का लेवल है। तो कहने का मतलब ये है कि मार्केट आपकी चाहे तो यहाँ तक आपको हो सकता है रिट्रेसमेंट ले इस जगह तक, फिर भले आपकी बाइंग आए तो यहाँ तक ऊपर जा सकती है। बट किसी भी कंडीशन में अगर आपका 25,120 के नीचे आई या 25,100 के नीचे आ गई तो फिर आपको नीचे के लेवल जैसे कि मैंने आपको बता रखा है वो आपको देखने को मिलेंगे, जो कि आपका एसएल एरिया ये है। ठीक है, यहाँ से आप देख लीजिए कंटिन्यू बाइंग आई है, मैं आपको बता रहा हूँ। और ये जो बाइंग आई यहाँ पर कहीं भी स्टॉप लॉस आपको मिले नहीं है, तो इसका मतलब एसएल आपके यहाँ पर क्रिएट है। यहाँ पर आपके एसएल क्रिएट है 25,000 में, और ऐसा हो ही नहीं सकता कि मार्केट इनका स्टॉप लॉस नहीं लेगी। ये एक 100% मार्केट ने स्टॉप लॉस इनका लेना है, चाहे ये आज गिरे चाहे आपका परसों गिरे, गिरना जरूर तय है। ठीक है, तो ये आप ध्यान में आपको रखते हुए आपको ट्रेड करना है। ठीक है, तो ये आपका फिबोनाची के लेवल से ही बता दिया मैंने, बाकी ट्रेंड लाइन के लेवल से ही बता दिया हमने।
अब देखिए सारा निष्कर्ष यहाँ पर निचोड़ आपका सिर्फ एक ही चीज़ में है मार्केट के अंदर कि आपको अपने लॉस में कंट्रोल करना है, बाकी कुछ नहीं है। देखिए मैं हमेशा आप सबको वीडियो में बताता हूँ कि आपको अपने लॉस पर फोकस करना है। आपको लॉस उतना ही देना है जितना या तो आपने प्रीवियस डेज आपने प्रॉफिट बनाया हो, कम कोशिश करिए कि उससे भी मैं फिफ्टी परसेंट लॉस दूँ। अगर आपने प्रीवियस डे प्रॉफिट नहीं बनाया, अगर आपका प्रीवियस डे भी नुकसान है, मान लीजिए कि प्रीवियस डे आपका वन थाउजेंड का नुकसान है, ठीक है, और आज भी अगर आपका फाइव हंड्रेड का नुकसान हो गया, ठीक है, और आपको लग रहा है यार मार्केट मेरे सही जगह में बैठ नहीं रही है, तो मेरे हिसाब से आपको उस दिन ट्रेड नहीं करना चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि नहीं करना चाहिए। और इवन आप ये भी कर सकते हैं कि प्लस वन डेज आप और भी प्लस कर दीजिए, मतलब आपका थ्री डेज, एक दिन तो आपका ये नुकसान हुआ हज़ार का, दूसरे दिन आपका नुकसान हुआ पाँच सौ का, तीसरे दिन आपने नो ट्रेड कर देना है, नो ट्रेड जोन कर देना है। मतलब अगर आपने ये कर दिया तो आपका तीन दिन का यहाँ पर नुकसान वो कवर हो जाएगा। जब आप फोर्थ डे जाएंगे ना तो आप थोड़ा सा माइंड फ्रेश से आएंगे और फोर्थ डे आपका प्रॉफिट होने की गारंटी लगभग आपका सत्तर परसेंट है यहाँ पर। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। बाकी लॉस की जो आपकी जो भी सिस्टम है वो मैंने आपको बता दिया कि भैया जिसके पास कैपिटल टेन थाउजेंड तक है, प्लीज़ एक ला एक हज़ार से ज़्यादा लॉस ना करें। मेरी बात आप बार बार समझिएगा। ऑप्शन बाइंग इस समय आपको बचना जरूरी है। ऑप्शन बाइंग यही गेम करता है और हमेशा ये करता है। महीने में आप यकीन करिए अगर आपका वन मंथ का ट्रेडिंग सेशन है ना, इस वन मंथ में आपका लगभग ग्यारह दिन तो आपकी क्या होती है, मार्केट आपकी साइडवेज हो जाती है। अब दस दिन आपका अगर मार्केट अप डाउन करता भी है इस तरह से इस तरह से, इस दस दिन में आप क्या करते हैं, यहाँ पर पाँच दिन आप नुकसान कर जाते हैं, पाँच दिन आप प्रॉफिट करते हैं। तो आपने क्या कर लिया, कुछ नहीं कर पाए आप। कोशिश करिए, अब ये तभी आप यहाँ पर ये सक्सेसफुल होंगे जब आप यहाँ पर अपने लॉस को कंट्रोल करेंगे। क्योंकि मार्केट जब साइडवेज रहती है ना, आपको मैक्सिमम टाइम आपको नुकसान होना है, ठीक है। बस रही बात आपका दस दिन, ये दस दिन आपकी एक्यूरेसी अगर अच्छी निकल गई तो उसमें आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन जाते हैं, ठीक है। ये सब डिस्कशन है। बाकी ठीक है, साइकोलॉजी के बारे में हम कभी वीडियो में आपको डिस्कस करके बताएंगे, बट मैन देखिए मैन पॉइंट ही मैं आपको फोकस कर देता हूँ वीडियो में कि आपको ट्रेड किस तरह से करना है, तो फिर साइकोलॉजी के क्या करना है। देखो साइकोलॉजी तो इसी से संभलती है ना कि हमको लॉस में अपने फोकस करना है, बाकी कुछ नहीं। ओवर ट्रेडिंग में हमको फोकस करना है, बाकी कुछ नहीं। बाकी कोई साइकोलॉजी अलग से कोई कीड़ा नहीं है देखिए, ठीक है। ये कहीं किताब में आपको पढ़ने को नहीं मिलेगा कि जो आप किताबी कीड़ा बनो, नहीं। मार्केट में आपको सच बताऊँ प्रैक्टिकल में चलती है, यकीन करिए आप, मार्केट ना प्रैक्टिकल में चलती है। और जो प्रैक्टिकल इस मार्केट के अंदर काम करता है ना, वो आपको एक एक कैंडल का मोमेंट बता देगा कि मार्केट में इस तरह से ये होने वाला है, ठीक है। बार बार वही चीज़ मैं समझाता हूँ, अपने लॉस को फोकस करिए, अपने कमाई हुई गाड़ी कमाई हुई कैपिटल को आप सेव करिए, बस यही है। बट प्लीज़ आप हमारा इसी तरह से साथ देते रहिए, हम भी कोशिश करेंगे आपको पूरा साथ देने के लिए जितना मेरे से हो पाएगा। बाकी देखिए सब ऊपर वाले की इच्छा है, हम क्या हैं क्या नहीं है सब वही डिसाइड करता है। बाकी हम इंसान इस ज़िंदगी में कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। जब तक वो साथ देगा तब तक मैं भी आपको साथ दूंगा, जब वही हमारा साथ छोड़ देगा तो फिर हम क्या हैं, ठीक है। हम तो एक कीड़े के बराबर भी नहीं हैं, ओके। तो इसी के साथ सबका मैं आशीर्वाद चाहता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप लोग अपना नुकसान जरूर कंट्रोल करेंगे, ठीक है। चलिए, तो वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, साथ में कमेंट जरूर करें। Okay, bye bye and enjoy करिए।